Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So Canada visa की बात करेंगे, स्टडी परमिट वाले स्टूडेंट की बात करेंगे। पीपीआर को लेके काफ़ी अच्छी स्पीड देखने के लिए मिल रही है नवंबर मंथ की अगर बात करें तो। यहाँ पे अगर लेटेस्ट मैं शेयर करूँ तो within two weeks within two week भी पीपीआर जो है वो आ रही है, स्टूडेंट को उनके रिजल्ट मिल रहे हैं। हाँ, कईयों का पुराना पेंडिंग भी पड़ा हुआ, लेकिन यहाँ पे एक लेटेस्ट पीपीआर है जो मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ, क्योंकि नवंबर में रिजल्ट की स्पीड अच्छी रही। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फाइल की सबमिशन डेट थी अक्टूबर 26। उसके बाद आप बायोमेट्रिक का देख सकते हैं, लेटर आया था जो थर्टीएथ को। उसके बाद वैलिडिटी लेटर जो होता है बीवीएल आया नवंबर 12 को, और सेम डे जो है पीपीआर रिसीव हुई। तो मतलब अगर रिज़ल्ट की बात करें, जब फास्ट रिज़ल्ट आने की बात आती है तो यहाँ पे अक्टूबर एंड की फ़ाइल के भी रिज़ल्ट टाइम से आए हुए हैं। स्टिल ऑनलाइन अगर प्रोसेसिंग टाइम देखते तो उससे बाद में कुछ और पीपीआर भी शेयर करेंगे। ऑनलाइन जो प्रोसेसिंग टाइम है आपको ध्यान में होगा कि पहले पंद्रह वीक के आसपास शो हो रहा था, तो उसमें भी थोड़ा सा डिफरेंस आया, कोई बहुत मेजर चेंज नहीं आया होगा क्योंकि दो चार दिन से कोई डिफरेंस नहीं आता। तो यहाँ पे मोस्ट लाइकली अगर आप देखते हैं तो चौदह वीक के आसपास का जो टाइम है वो आपको दिखाई देगा, क्योंकि अभी थोड़ा बहुत स्पीड अप हुआ है सिस्टम, उसकी वजह से ये टाइम बारह तेरह वीक, ग्यारह बारह वीक के आसपास आ जाएगा ये मंथ क्लोज होते होते, क्योंकि अभी रिज़ल्ट जो है काफ़ी इसमें आने हैं। इससे पहले भी अगर बात करें तो नवंबर स्टार्टिंग में भी बहुत अच्छी खासी पीपीआर आई थी, उसके बाद भी कंटिन्यू ही ये ट्रेंड चल रहा है। तो यहाँ पे रिज़ल्ट की बात करेंगे तो काफ़ी लोगों को जो रिज़ल्ट है और भी आने वाले टाइम में मिलते रहेंगे। जैसे नवंबर की स्टार्टिंग में आपको ध्यान में हो अच्छे खासे रिज़ल्ट आए थे, अभी भी आ रहे हैं, ऐसा नहीं कि रिज़ल्ट रुक चुके हैं। यहाँ भी आप देख सकते हैं सितंबर की फ़ाइल थी, अक्टूबर एंड में रिज़ल्ट आ गया, मतलब विद इन टू मंथ अगर एवरेज प्रोसेसिंग टाइम को लेके चलें तो डेढ़ दो महीने के अंदर अंदर भी लेट वालों के रिज़ल्ट आ सकते हैं, जिनकी फाइल्स जो है जनवरी इंटेक के लिए लगी है, सितंबर के बाद लगी है। उससे पहले वालों के भी आ रहे हैं, आप देख सकते हैं जुलाई की फ़ाइल लगी थी, उसके बाद उनको जो है चार नवंबर को उनका बीवीएल का लेटर आया, उसके बाद फिर पासपोर्ट की रिक्वेस्ट आ गई उनको फाइव ऑफ नवंबर को। ऐसी और भी रिज़ल्ट हैं, क्योंकि सारे रिज़ल्ट किसी एक पर्सन के पास नहीं हो सकते, तो बहुत ज़्यादा रिज़ल्ट जो हैं अभी नवंबर मंथ के आ रहे हैं, पॉजिटिव भी आ रहे हैं, नेगेटिव भी आ रहे हैं। तो यहाँ पे हम पॉजिटिव भी शेयर करेंगे। तो जुलाई थर्टी फर्स्ट को आप देख सकते हैं ये फाइल का प्रोसेस हुआ, उसके बाद नवंबर चार को। तो यहाँ भी ये टाइम लगने की बात करें तो टाइम लगता भी है, तीन चार महीने भी लग रहे हैं जो ऑनलाइन प्रोसेसिंग टाइम लिखा है। आगे भी और पीपीआर इसी चैनल पे शेयर होगी, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि अगली अपडेट आप तक आ सके।